नमस्कार दोस्तों, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने financial YouTube channel financial express पे। और दोस्तों, आज का जो वीडियो है काफ़ी कमाल का होने वाला है, क्योंकि आ चुका है मेरे पास HDFC का इंस्टा सेविंग्स बैंक अकाउंट का welcome kit, जो कि बेसिकली दोस्तों एक फुली ऑनलाइन सेविंग्स अकाउंट है। इसके लिए आपको अपने घर से बाहर जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। आप घर बैठे सिर्फ और सिर्फ अपने मोबाइल या फिर कंप्यूटर से HDFC का जो इंस्टा सेविंग्स अकाउंट ओपन होता है, आ, उसके ऐप पे जाकर, वेबसाइट पे जाकर अपना डिटेल वहाँ पे शेयर कर सकते हैं। और उसके बाद जो है आप अपने आधार कार्ड के ओटीपी से वेरिफिकेशन करने के बाद आपका एक ऑनलाइन सेविंग्स अकाउंट खुल जाता है HDFC bank के अंदर। आपको अपने घर से बाहर निकलने की भी बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती है। उसके बाद दोस्तों आपका जो अगला प्रोसीजर होता है केवाईसी का, वो भी बिल्कुल फुल्ली ऑनलाइन वीडियो केवाईसी यहाँ पे किया जाता है, जो कि मुश्किल से दो मिनट होता है। और जैसे ही आपका जो वीडियो केवाईसी है वो कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद दोस्तों कुछ इस तरीके का एक welcome kit बोल सकते हैं आपका, या बैंकिंग किट बोल सकते हैं। HDFC की ओर से एक private courier company Blue Dart की ओर से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपके घर पे भेज दिया जाता है, जो कि मुश्किल से वीडियो केवाईसी कंप्लीट होने से लगभग आठ से दस दिन के अंदर अंदर जो है आपके पते पे आ जाती है। दोस्तों मेरे एड्रेस पे आने पे मुश्किल से छः दिन का टाइम लगा था, क्योंकि एक दिन मैं अवेलेबल नहीं था, मतलब कि पाँच दिन के अंदर अंदर ये मेरे घर पे आ गया था। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट बिल्कुल अनबॉक्स करके बताने वाला हूँ कि ये क्यों कौन कौन से आपको इस बैंकिंग किट के अंदर, welcome kit के अंदर क्या क्या आपको देखने को मिल जाते हैं, बैंक की ओर से कौन कौन से सर्विसेज, कौन कौन सी फैसिलिटीज़ आपको प्रोवाइड की जाती है, और ओवरऑल दोस्तों कैसा है HDFC bank का welcome kit. तो चलिए दोस्तों हम इसे अनबॉक्स करते हैं। और चूँकि जो है मैंने इसे वहाँ पे चेक करने के लिए कि सभी डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर हैं या नहीं, मैंने वहाँ पे कुरियर वाले के सामने फाड़ कर देख लिया था, लेकिन मैंने कोई भी चीज़ जो है बाहर नहीं निकाला था, सब कुछ बिल्कुल वैसे ही है। सो वहाँ पे guys security point of view से मैंने वहाँ पे इसे ओपन किया था। सो दोस्तों चलिए हम इसे पूरी तरीके से ओपन कर लेते हैं और हम एक ही बार में जो भी हमारे सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो हम बाहर निकाल लेते हैं अपने इस HDFC bank के जो हमारा welcome kit है। तो guys as you can see हमने कर चुके हैं पूरी तरीके से इस इन्वेलप को खाली, रखते हैं इसको साइड में। और सबसे पहले दोस्तों हम इसे पलट लेते हैं। तो यहाँ पे ऊपर का है, इसमें कुछ आपकी पर्सनल डिटेल्स हैं, लाइक आपका एड्रेस वगैरह होता है। और इसमें गाइज यहाँ पे क्या क्या इंक्लूड है आप यहाँ पे देख सकते हैं। आ, तो एक welcome letter है छोटा सा, डियर कस्टमर, और उसके नीचे जो है your account number, और जो आपका जो अकाउंट नंबर जनरेट हुआ था बेसिकली वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, आपका यहाँ पे अकाउंट नंबर जो भी है। और इस बॉक्स में आपको इस इन्वेलप में क्या क्या आपको चीज़ें मिली हैं उसकी भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। जैसे कि आपको एक चेक बुक मिलता है, एक डेबिट कार्ड मिलता है, और नेट बैंकिंग का पिन मिलता है, और साथ ही साथ आपको पासबुक, मतलब कंप्लीट जो है आपको पूरा पैकेज इसमें आपको देखने को मिल जाता है।
और कार्ड का जो पिन है गाइज वो आपको खुद से जनरेट करना होगा। आपको एटीएम मशीन में जाकर सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से इसके अंदर जो है आपके डेबिट कार्ड का पिन नहीं दिया जाता है। खैर वो तो आपको बहुत ही आसानी से आप खुद से भी जो है वो आप एक्टिवेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों कुछ इस तरीके का आपको एक ओ माई गॉड काफ़ी ढंग काफ़ी काफ़ी शाइन मार रहा है बेसिकली, मतलब देख सकते हैं आप। आ, तो ये है गाइज HDFC बैंक का पासबुक बेसिकली, जो कि मेरे ख्याल से आ, बिल्कुल प्रिंटेड भी है। और मैं थोड़ा सा यहाँ पे अपना एड्रेस छुपा लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। सो गाइज जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये है कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे पासबुक है, आ, वो देखने को मिल जाएगा। काफ़ी कमाल का है। और इसमें जो है आपका account number, IFSC code, सारा डिटेल यहाँ पे बेसिकली दिया गया है। और चूँकि ये जीरो बैलेंस अकाउंट है तो अंदर का पेजेस जो है पूरा खाली है। अभी तक मैंने इसमें कुछ भी पैसे जमा नहीं करवाए, तो काफ़ी अच्छा फैसिलिटी लगा मुझे कि जो मतलब यार, यार इतना कुछ जो आपको फैसिलिटी दे रहा है बिल्कुल घर बैठे बैठे, वो भी वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो और बहुत सारी चीज़ें जो हैं आजकल डिजिटल बैंकिंग का ज़माना है, तो HDFC बैंक भी डिजिटल बैंकिंग को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है। इसके लिए जो है बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं like PayZapp app, UPI, bill pay. PayZapp का इस्तेमाल करके आप कैशलेस पेमेंट्स वगैरह कर सकते हैं any time anywhere. UPI का इस्तेमाल करके आप अपना यूपीआई क्रिएट करके कहीं भी पैसे भेज सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। और बिल पे का इस्तेमाल करके आप जो है बिना भूले अपना किसी प्रकार का कोई भी अगर आपको पेमेंट करना होगा वो भी आप कर सकते हैं। पीछे में भी आपको जो है डिजिटल बैंकिंग का कुछ यहाँ पे इंफॉर्मेशन दिया गया है। तो मेरे ख्याल से ये उतना इम्पोर्टेंट है नहीं, तो चलिए इसको रखते हैं साइड में। और जिस चीज़ के लिए मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ, अपना जो चेकबुक है वो भी देखना है। बेसिकली चेकबुक किस टाइप का है, तो गाइज़ ये देख सकते हैं आप, काफ़ी कमाल का एक आपको चेकबुक आपको दिया जाता है। मेरे ख्याल से टोटल टेन पेजेस हैं और शुरुआती में टेन पेजेस इनफ होते हैं, इसकी इतनी ज़रूरत पड़ती भी नहीं है बेसिकली। तो एक काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पे एक पैकेज मिल जाता है चेकबुक का भी, आ, जो भी आ, जो कि काफ़ी यूनिक है, काफ़ी कमाल का है। तो इसको भी रख देते हैं साइड में। उसके बाद गाइज कुछ नॉर्मल सा आपको यहाँ पे सेविंग्स एंड सैलरी अकाउंट के बारे में इंफॉर्मेशन दिया गया है, जहाँ जहाँ पे आपको टोटल ट्रांजैक्शन जो फ्री हैं वो फाइव हैं, और अगर आप मेट्रो सिटीज़ में हैं तो आपको थ्री ट्रांजैक्शन फ्री मिलेंगे और नॉन मेट्रो सिटीज़ में आपको फाइव ट्रांजैक्शन फ्री मिलेंगे। और कैश विड्रॉ करने के लिए जो भी है आपको डिटेल्स वगैरह यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। और उसके अलावा जो है यहाँ पे किस तरीके से आप अपने नए डेबिट कार्ड का पिन जनरेट कर सकते हैं उसके बारे में कुछ यहाँ पे एक बेसिक सा इन्फॉर्मेशन दिया गया है। उसके बाद दोस्तों कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। अगर आप HDFC बैंक का सर्विसेज को इस्तेमाल करते हैं तो आप इसके नियमों को और कुछ कानून को आपको फॉलो करना होगा। तो यहाँ पे पूरा एक कंप्लीट लिस्ट है टर्म्स एंड कंडीशंस का जो कि HDFC बैंक की ओर से है। तो मेरे ख्याल से इतना लंबा तो कोई पढ़ भी नहीं पाएगा यार, तो कोई फ़ायदा है नहीं, तो इसको रखते हैं साइड में। उसके बाद हमें कुछ एक और इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिया गया है बेसिकली, जिसमें आपको पूरा इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि आपको कितना इंटरेस्ट मिलने वाला है, कितना पैसा आप रखते हैं अपने अकाउंट में तो उसके ऊपर आपको कितना इंटरेस्ट मिलेगा। और अगर आप मिनिमम बैलेंस नहीं मेंटेन कर पाते हैं तो उसका कितना चार्जेस लगेगा। तो ओवरऑल दोस्तों यहाँ पे मुझे कुछ और बताने की ज़रूरत नहीं है, इतना पढ़ेगा भी कौन तो इसको भी रख देते हैं साइड में। और उसके बाद दोस्तों कुछ और भी है आ, ये जो है आ, ये मेरे ख्याल से ये जो है डेबिट कार्ड का टर्म्स एंड कंडीशंस है तो ये भी मेरे ख्याल से आ, पढ़ने की कोई ज़रूरत है नहीं बेसिकली। ये इंपॉर्टेंट है ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे डेबिट कार्ड के बारे में बताया गया है, ठीक है। और वैसे भी डेबिट कार्ड का जो कलेक्शन करने का शौक़ है अपना पुराना है तो यहाँ पे टोटल आपको तीन वेरिएंट में आपको डेबिट कार्ड मिल जाते हैं, ठीक है। आपको वीज़ा, मास्टर कार्ड और रुपे तीनों सेगमेंट में मिल जाता है। और यहाँ पे register for standing instructions and get free insurance cover, आप चाहें तो इंश्योरेंस कवर भी कर सकते हैं। आते हैं तो इसका बेनिफिट भी आपको कुछ मिल जाता है, जिसमें फाइव परसेंट कैशबैक फॉर बारह मंथ, आपको एक साल के लिए पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा। Total control on your bill payment, आप जो है हैसल फ्री आप बिल पेमेंट कर सकते हैं। आपको फ्री इंश्योरेंस कवर है और तमाम बहुत सारी जानकारियाँ दी गई हैं इसके अंदर बेसिकली, जो कि आपका, आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। और यहाँ से आप बहुत सारा कुछ कर सकते हैं, डीटीएच वगैरह क्या क्या जो है भी आप रिचार्ज कर सकते हैं। और इसका फ़ायदा ये है कि no remembering due dates, no late fee payment, no standing queue, फलान ढेकान ब्ला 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 ब्ला। और गाइस दिल थाम के बैठिए, क्योंकि अब जो है सबसे इंपॉर्टेंट जो जिसका हम इंतज़ार कर रहे थे काफ़ी देर से, और वो है हमारा डेबिट कार्ड। तो गाइस कुछ इस तरीके का हमें एक डेबिट कार्ड मिलता है जो कि मिलेनिया का डेबिट कार्ड है, और जो कि कहा माना जाता है कि इंडिया का वन ऑफ the most सबसे जो बेस्ट डेबिट कार्ड होता है, आ, वो HDFC वालों के पास है। इसमें जो है इन लोगों के पास महारत हासिल है। और ये एक मिलेनिया डेबिट कार्ड है बेसिकली, जो कि पावर्ड बाय मास्टर कार्ड है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें काफ़ी अच्छा काम किया गया है, डिज़ाइनिंग किया गया है। मतलब ये कि अब कार्ड नंबर आपको ऊपर में देखने को नहीं मिलता है, अब इस कार्ड के पीछे जो है वो आपका कार्ड नंबर होता है, ताकि कोई हैकर वैकर जो है आपके कार्ड को हैक ना कर पाए। और गाइस अगर बात करें इस कार्ड के विशेषता का, तो वो पहले आपको पढ़ के बता देता हूँ। आपको जो ये कार्ड है आपको क्या-क्या देता है, तो आपको लगभग जो है अड़तालीस सौ रुपये का कैशबैक आपको हर साल मिल सकता है अगर आप इसको ढंग से यूज करेंगे तो। पाँच percent cashback on every shopping via PayZapp app. अगर आप इसका जो ऑफिशियल ऐप है पेजैप, अगर आप उसको इस्तेमाल करके अगर आप शॉपिंग करते हैं तो आपको पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा। And two point five percent cashback on online shopping spend. आप कुछ भी ऑनलाइन करते हैं तो अगर आप इस डेबिट कार्ड को इस्तेमाल करके तो आपको ढाई परसेंट का कैशबैक मिलेगा।
और अगर एक परसेंट कैशबैक आपको मिलेगा वॉलेट रिलोड। अच्छा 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 अच्छा। और सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है ये है, ये आपको चार कम्प्लीमेंट्री एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस मिल जाएगा, जो कि बहुत अच्छी बात है। एयरपोर्ट जैसे जगह पे जहाँ पानी का बोतल भी सौ रुपये मिलता है, वहाँ जो है आप सिर्फ दो रुपये देकर इस कार्ड को इस्तेमाल करके जो है अनलिमिटेड वहाँ पे लंच कर सकते हैं, डिनर कर सकते हैं, ब्रेकफास्ट कर सकते हैं। वो काफ़ी कमाल का है। चार कम्प्लीमेंट्री एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस जो है वो आपको मिल जाता है। पर्सनल एक्सीडेंटल डेथ कवर आपको दस लाख रुपए का मिल जाता है। अगर आपका कुछ एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है, अगर आपके पैकेट में ये कार्ड है तो आपको दस लाख रुपए आपके घर वालों को मिल जाएंगे। और अगर आपके साथ कुछ फ्रॉड वगैरह भी हो जाता है तो आपको चार लाख रुपए का जो है ये कंपनी जो है आपको थोड़ा सा वो दे देगा। और इंटरनेशनल ट्रेवल एक्सीडेंट पे आपको एक करोड़ रुपया मिलेगा दोस्तों। मतलब अगर आप इंडिगो के फ़्लाइट पे बैठे हैं या फिर किसी भी फ़्लाइट पे बैठे हैं, अगर आपका फ़्लाइट का एक्सीडेंट हो जाता है तो आपको जो है वहाँ पे एक करोड़ का आ, आपको वो मिल जाएगा, जो बहुत अच्छी बात है। और उसके बाद जो है आपको एक डेबिट कार्ड मिल जाता है। तो गाइज़ ये था एक छोटा सा अनबॉक्सिंग वीडियो। आशा करता हूँ काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक keep banking with everyday banking. जय हिंद।